Ajay Devgan की Singham Again और कार्तिक आर्यन की bhool bhulaiyaa 3 जो इस साल की मोस्ट एंटिसिपेटेड फिल्मों में से एक है। लेकिन समस्या ये है कि ये दोनों ही बड़े बजट की और दोनों बड़े स्टार की फिल्में एक साथ कलेश करने जा रही है। दोनों के पास ये ऑप्शन है कि वो अपनी अपनी फिल्मों को आगे खिसकाकर इस कलेश से अपनी फिल्मों को बचा सकते हैं, लेकिन अब दोनों ही फिल्म के मेकर जो अपनी फिल्म को आगे ना खिसकाने की जिद पर अड़ चुके हैं, क्योंकि पिछले कुछ दिनों में bhool bhulaiyaa 3 फिल्म के मेकर्स ने रोहित शेट्टी और अजय देवगन से रिक्वेस्ट की कि वो अपनी फिल्म को आगे खिसका दे, लेकिन ऐसा करने से दोनों ने ही मना कर दिया, क्योंकि bhool bhulaiyaa 3 फिल्म के प्रोड्यूसर भूषण कुमार ने पिछले हफ्ते में रोहित शेट्टी और अजय देवगन के साथ एक मीटिंग की और ये मीटिंग दोनों ही फिल्मों का कलेश को लेकर थी। और इस मीटिंग में भूषण कुमार ने अजय देवगन और रोहित शेट्टी से कहा कि आप लोग अपनी फिल्म को थोड़ा बाद रिलीज कर दें ताकि ये दोनों ही फिल्में अच्छा कलेक्शन कर सके। लेकिन अजय देवगन ने अपनी Singham Again फिल्म को पोस्टपोन करने से क्लियर मना कर दिया, क्योंकि अजय देवगन का कहना था कि हमारी फिल्म जो पहले ही ऑलरेडी देरी से आ रही है और अब वो बिल्कुल भी नहीं चाहते कि Singham Again फिल्म को और भी डिले करके रिलीज किया जाए। हालांकि अजय देवगन और भूषण कुमार की इस मीटिंग को लेकर के कोई ऑफिशियल अपडेट तो नहीं आई है, लेकिन रोहित शेट्टी की Singham Again फिल्म जो पहले पंद्रह अगस्त को रिलीज होने वाली थी, लेकिन फिर ये फिल्म पोस्टपोन कर दी गई इस फिल्म की शूटिंग कंप्लीट ना होने की वजह से। और अब फाइनली रोहित शेट्टी की फिल्म Singham Again जो दिवाली पर रिलीज होगी और इसी के साथ साथ ये फिल्म कार्तिक आर्यन की bhool bhulaiyaa 3 फिल्म के साथ कलेश करेगी। जैसा कलेश पंद्रह अगस्त पर हुआ था स्त्री टू, वेदा और अक्षय कुमार की फिल्म खेल खेल में, बस ऐसा ही कलेश हमें दिवाली पर भी देखने को मिलेगा। हालांकि इस कलेश में श्रद्धा कपूर की स्त्री टू फिल्म जो काफी ब्लॉकबस्टर रही, लेकिन वहीं पर अक्षय कुमार की और जॉनी अब्राहम की फिल्म वेदा जो फ्लॉप हो गई। और कुछ दिनों पहले Singham Again फिल्म की क्रो प्रोड्यूसर ज्योति देशपांडे ने भी इस कलेश पर बातचीत की थी और कहा था कि ये सारे बिजनेस डील्स हैं, ये किसी तरह की ईगो या फिर किसी तरह की शक्ति प्रदर्शन दिखाने के लिए नहीं है। और Singham Again फिल्म जो दिवाली के लिए ही बनी है और जब हम इस फिल्म को दिवाली पर रिलीज करेंगे तो ये सबको समझ में आ जाएगा कि हम इस फिल्म को दिवाली पर ही क्यों रिलीज करना चाह रहे थे। और ये साधारण सी बात है कि जब भी दो फिल्में एक साथ रिलीज होती हैं तो वो फिल्में एक दूसरे को तो नुकसान पहुंचाती है, लेकिन मार्केट को तो फायदा होता है, जैसा हमें गदर टू और ओ एम जी टू के टाइम में देखने को मिला था। और ये दोनों ही फिल्में अच्छा खासा कलेक्शन निकाल कर लाई थी। और वैसे पब्लिक स्मार्ट है, पब्लिक फिल्म के टीजर और ट्रेलर को ही देखकर अंदाजा लगा लेती है कि किस फिल्म के अंदर ज्यादा दम होने वाला है। तो अब देखते हैं कि कौन सी फिल्म को पब्लिक का सबसे ज्यादा प्यार मिलता है। तो चलो अब आपकी बारी है कि आप दिवाली के टाइम पर सबसे पहले कौन सी फिल्म को देखना चाहोगे, अजय देवगन की Singham Again को या फिर कार्तिक आर्यन की bhool bhulaiyaa 3 फिल्म को। आपका जो भी आंसर है मुझे कमेंट में जरूर बताना। और इसी के साथ साथ अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। फिर मिलते हैं कल नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और इसी के साथ साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you, thank you.
जैसा हमें जैसा हमें गदर टू और ओ एम जी टू के समय।